पूरे प्रसासन की ओर से आप सभी लोगों को भेर सारे सुब कामना हैं, नया जीवन, नया तहिंके से और समझ के साथ सुरू करने के भी अपेक्षा हैं। आज मारनी मुख्मंत्री सामोहिक विवाह कारिकन में हमारे बीच पधारेवे मारे किसान मोर्चा के गृदेश सद्ध्य श्री नागयन सिंग जी, राहूर जी, हमारे पीडी पीडी सहाब, जिला समाज का ल्यानदिकारी, आने दिकारेगा ना, पंडित जी, यू, नौ, अपार प्रसंता इस बात की हुई कि 65 लच्छ मिला था जनपदगो, और 65 नामनेशन बहुत जल्दी हो गया, आठ-दस लोग मेरे पास आए, उनका नामनेशन इसलिए नहीं किया जा सका, उनमें साधी इसलिए नहीं किया जा आप लोगों को भी इसमें संब्लित किया जाए, तो यह बड़ी प्रसंता की बात है, और ये सामोहिक साधी से एक तो बहुत सारे खर्शे आपको बढ़ जाते हैं, आप सब लोग जानते हैं किस तरह की बुराईयां आई हैं साधी में, किस तरह से लोग करते हैं, हमारे बि तो आप हमसे बताएंगे, टेलीफोन जिलाधिकारी का रहता है, टेलीफोन से भी बात कर सकेंगे और आकर को हमिल सकेंगे, बस मुझे यही कहना है, कि ये आपकी सुरुआत है, एक परिवार से दूसरे परिवार में जा रहे हैं, हर परिवार की अलग अलग सोच, विचार, एक तरह कह लेती, उसके संसकार अलग अलग होते हैं, तो उसमें आपको रम जाना होगा, देखे, वैदिक जो साधी होती थी, दो तीन चीज़े जो आज बुराई लगती हैं, उसे समस्थ बहुत अच्छा ही थी, जो आज की दहेज कहते हैं, दहेज नहीं था, बेश्वर लड़की को संपत्ती का पूरा दिता तो लड़के को होता है, तो लड़की को किस तरह से किया जाए, इसको कंपंसेट किया जाए, और नव इवक साधी के बाद आर्थिक समस्याओं में न उलजे, इसलिए उनके कुछ दिनों के लिए सामान और सारी अवस्त्ता चीज़े दे दी जाती ही ताकि वो उनको आर्थिक समस्याओं और समय समय जब जाते थे तब उनको दिया जाता है, इसलिए उसका सेर होता है, लड़की को सेर होता है, वो अब बुराई के रूम में आ गया, मांग करने लगे, दहेश की मांग करने लगे, इसी तरह से जो कंयादान की बात है कि लड़की कमाइका से मतलम नहीं रहे गया, सुफ्राल जाये कि इसके पीछे उदेश मातर यहीं होता था, आज कर देखिए कितनी लड़ाई जगला होती है, तलाक हमारे हां कलपना ही नहीं की जाती थी, अब कितने होने लगे हिंदों में होने लगे, पता चला कि आपके पास मुबाईल है, छोटीशी बात हुई, ओव आपने फटते माइके टेलफून कर दिया, पता कि आपके भावी किया किस अर्थ में आपने कहا किस अर्थ में आपकी सास या जनान्ने कहा कि अर्थ में उन्होंने समझा το, इसे होता है, वह महने लगता है, आपकी परिवार में आपके तरह से माता पिता हैं अगर आप अपना ब्योहार पाजरण अच्छा रखेंगे तो जिसका ब्योहार अच्छा ठीक होता है वो हर जगां सक्सिज होता है